autocad में इमेज इंसर्ट करने के लिए बहुत से लोगों को प्रॉब्लम जाती है, तो आज हम उसका सॉल्यूशन देखने वाले हैं। हेलो इंजीनियर, मैं हूँ Dhananjay Dakhare. पहले आपको क्या करना है, autocad ओपन करना है। ओपन करने के बाद में आपको एक कमांड टाइप करनी है, उसका नाम है एक्स रेफरेंस। एक्स आर उसका शॉर्टकट होता है, आप एंटर कर दोगे। उसके बाद में आपके सामने ये डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको साइड में जाना है, यहाँ पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में देखो यहाँ पर अटैच इमेज का ऑप्शन दिख रहा है आपको, यहाँ पर क्लिक कर देना है। अभी देखो यहाँ पर ये ओपन हो चुका है। आपके डेस्कटॉप में कहाँ पर भी आपकी इमेज सेव होगी तो उसको आप ओपन करवा सकते हो। मेरी अभी इमेज मेरी यहाँ पर है, थ्री डी इमेज, मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ और ओपन करवा देता हूँ। इसके बाद में आपको यहाँ पर ओके करना है। इसके बाद में आपको autocad में एक कमांड में ये पूछेगा स्पेसिफाई इंसर्शन पॉइंट, मैं जीरो कॉमा जीरो पे इसको पुट कर देता हूँ ओरिजिन पे ही, ठीक है। इसके बाद में ये आपको पूछेगा स्पेसिफाई स्केल फैक्टर, मैं वन डाल देता हूँ, एंटर करवा देता हूँ। इस तरीके से आप अपनी इमेज को autocad में इंसर्ट करवा सकते हो एक्स रेफरेंस के कमांड की हेल्प से। आप यहाँ पर पीडीएफ भी इंसर्ट करवा सकते हो। यहाँ पर ही जाओगे आप, यहाँ पर देखो पीडीएफ, पीडीएफ में जाने के बाद में आपकी पीडीएफ जहाँ पर भी सेव होगी, अगर ये मेरी पीडीएफ होगी तो मैं इसको ओपन करवा देता हूँ, ओके करवा देता हूँ। देखो इस तरीके से मेरी पीडीएफ भी यहाँ पर आ चुकी है। तो autocad में इमेज या पीडीएफ आप आराम से इंसर्ट करवा सकते हो एक्स रेफरेंस कमांड की हेल्प से। आपको ये वीडियो कैसा लगा जरूर मुझे बता देना। Thank you so much engineer.